असम का चुनाव, प्रथम चरण का चुनाव तो पच्चीस तारीख को चार बजे चुनाव प्रचार थम जाएगा। यानी पहला चरण का चुनाव प्रचार हो गया है और इसमें करीब करीब सैंतालीस सीट में मतदान होगा। मगर जहाँ तक मेरा सवाल है, मैं वहाँ पे गुवाहाटी और गुवाहाटी से डिब्रूगढ़ और डिब्रूगढ़ के आसपास के विधानसभा में घूमता रहा और मुझे इस बात का एहसास है कि पाँच साल के कार्यकाल सोनोवाल जी के कहें या केंद्र सरकार की सरकार, हमारे छः साल के प्रधानमंत्री जी कार्यकाल, वो असम के लिए टर्निंग पॉइंट रहा। और जिस तेज़ी के साथ डेवलपमेंट के काम इस पाँच साल में या साठ महीने में हो, तो हम लोग कंपेयर करते हैं कि साठ महीने में साठ साल से ज़्यादा काम इस सरकार ने करके विकास के लिए एक निश्चित रूप से असम के लोगों के मन में एक स्थान बनाया है। <clears throat> और <clears throat> ये विकास इस चुनाव का बहुत बड़ा आधार है। सड़कों का जाल बिछाने का काम, पेयजल पानी के बेहतर व्यवस्था का काम, वहाँ के इंफ्रास्ट्रक्चर में मेडिकल कॉलेज, इंजीनियरिंग कॉलेज, आठ मेडिकल कॉलेज, इक्कीस इंजीनियरिंग कॉलेज की स्थापना और सबसे बड़ी बात सुरक्षा का एहसास। सुरक्षा का एहसास बहुत बड़ी बात है और एक विश्वास इस सरकार के साथ हुआ। जो घुसपैठिए हैं उनको रोकने के लिए बाड़ लगाए गए, सैटेलाइट से उसकी मॉनिटरिंग होती रही। असमिया संस्कृति को आगे बढ़ाने का काम किया गया और असम के संस्कृति के आधार पे बेहतर तरीके से कार्य योजना बना के सरकार ने काम किया। तो मुझे लगता है कि एक पॉजिटिव रिजल्ट इस चुनाव में भारतीय जनता पार्टी के पक्ष में होगा और दूसरी बार भारतीय जनता पार्टी पहले से ज़्यादा बहुमत के साथ जीत के असम में सरकार बनाने जा रही है।